नमस्कार मित्रों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और सानंद होंगे। पिछले फ्राइडे को वीडियो नंबर 345 में मैंने आप लोगों को बताया था एमएएस फाइनेंस के बारे में, और उसी दिन वो 16% भागा। उससे एक दिन पहले ही मैंने प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप पर इस बार इसको पोस्ट किया था। उन लोगों को 20% का गेन एक दिन पहले मिल चुका था। जो प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप में नहीं है उनको भी 16% का गेन सेम डे मिल गया था। बिल्कुल एमएएस फाइनेंस की तरह ही एक जोरदार स्टॉक लेकर मैं आज आया हूं और ये स्टॉक आपके सामने आ गया है, AARTIINDUSTRIES। जबरदस्त रिजल्ट पोस्ट हुआ है। ये रिजल्ट नहीं है, ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे, ये कोई रिजल्ट नहीं है, ये परमाणु बम का विस्फोट है। मार्केट कैप 36,356 करोड़, ये एक लार्ज कैप कंपनी है। प्राइस 1003 रुपया। देखिए, मार्केट के खराब कंडीशन में हमें लार्ज कैप्स पे फोकस करना चाहिए और पार्टिकुलरली उन STOCKS पे फोकस करना चाहिए जिनका एक जबरदस्त ट्रैक रिकॉर्ड रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे सेल्स यहाँ पर, अ, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर दिसंबर 2020 में ग्यारह सौ सतासी करोड़ का था, जो इस समय बढ़कर 2376 करोड़ हो गया है। ये करीब करीब डबल है, डबल से भी ज्यादा, तो 100% का सेल्स में इंक्रीज है, देख रहे हैं आप। और नेट प्रॉफिट देखिए 165 करोड़ से बढ़कर 772 करोड़ हो गया है। इसमें 350% का इजाफा है, 350% का। और अकॉर्डिंगली 4.74 से ईपीएस बढ़कर 21.31 हो गया है। यहां भी करीब करीब 350% का धमाका है। अब मैं आपको बताता हूं क्वार्टर और क्वार्टर बेसिस पर भी कितना जोरदार ये रिजल्ट दिखता है। देखिए, सितंबर 2021 में पंद्रह सौ बावन, फिफ्टीन हंड्रेड फिफ्टी टू करोड़ का सेल्स था, जो बढ़कर 2376 करोड़ का हो गया है। यहाँ पर करीब करीब 30% का जंप सेल्स में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर दिख रहा है और 176 करोड़ के नेट प्रॉफिट से बढ़कर 772 करोड़ हो गया है। यहाँ पर भी करीब करीब 325% का जंप नेट प्रॉफिट में है और ऑलमोस्ट इतना ही 325% का जंप ईपीएस में भी है। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर भी, ईयर ऑन ईयर बेसिस पर भी, दोनों में ही AARTIINDUSTRIES ने बिल्कुल जोरदार धमाका करके दिया है। ये तो था, अ, रिजल्ट का जो सबसे मेन फॉर्मेट, फॉर्मेट होता है, उसमें मैंने आपको दिखाया। जरा थोड़ा डीप डाइव इसमें करते हैं, मैं आपको दिखाना चाहूँगा इसके फंडामेंटल्स। देखिए, फंडामेंटल्स जो हैं बड़े ही ज़बरदस्त हैं। स्टॉक पी 29.1 है, जबकि इंडस्ट्री पी 28.3 है। करीब करीब अपने इंडस्ट्री पी पर मिल रहा है, डिस्पाइट द फैक्ट कि ये लार्ज कैप कंपनी है, डिस्पाइट द फैक्ट कि मार्केट लीडर है केमिकल बनाने वाली कंपनियों में और पार्टिकुलरली स्पेशलिटी केमिकल्स में, जहां पर इसका जो रेवेन्यू है 83% स्पेशलिटी केमिकल से आता है, जो कि आप देख सकते हैं।
बुक वैल्यू एक सौ अड़तीस रुपये का है, फेस वैल्यू पाँच रुपये का है। हाई लो देखिए ग्यारह सौ अड़सठ का हाई इसने बनाया था और 536 का लो बनाया था इसने एक साल पहले। तो यहाँ पर करंट प्राइस को अगर देखें तो ग्यारह सौ अड़सठ से करीब करीब 15 परसेंट के आसपास अपने पीक से डाउन पर चल रहा है। आरओसी देखिए 13.1 परसेंट, आर ओ ई 16.1 परसेंट, दोनों ही जबरदस्त। डेट टू इक्विटी 0.39 है जो कि काफी अच्छा है और इतनी बड़ी कंपनी में डेट काफी कम है, नाइनटीन हंड्रेड फिफ्टी करोड़ का है। फ्री कैश फ्लो यहाँ पर नेगेटिव दिखाई देता है माइनस फोर हंड्रेड फोर्टी टू करोड़ का। अब मैं आपको सीधा इसके रिजल्ट पर लिए चलता हूँ, जरा ध्यानपूर्वक देखिएगा। देखिए रिजल्ट्स तो मैं आपको ऑलरेडी बता ही चुका हूँ। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन देखिए दिसंबर 2020 में 24 परसेंट था, 24 परसेंट, और यहाँ से बढ़कर सीधा 41 परसेंट हो गया है, ऑलमोस्ट डबल हो गया है। सितंबर 2021 में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर देखें तो 20 परसेंट का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन यहाँ 41 परसेंट हो गया है। यहाँ तो 105 परसेंट का जंप दिखाई दे रहा है, 105 परसेंट का। तो जबरदस्त इसके ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में बढ़त हुई है। और यहाँ पर आप देखेंगे कि पूरे 12 क्वार्टर्स में जो हाईएस्ट एवर सेल्स था वो पिछले क्वार्टर में इसने पोस्ट किया था पंद्रह सौ बावन करोड़, और इस समय उससे भी जबरदस्त जंप करके तेईस सौ छिहत्तर करोड़ पे इसका सेल्स पोस्ट हुआ है। और यहाँ से पिछले जो, जो नियरेस्ट राइवल है इसका, नियरेस्ट क्लोजेस्ट राइवल बोलेंगे जिसको, उससे करीब करीब यहाँ पर 30 परसेंट का जोरदार जंप दिखाई देता है। देखिए हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है जो कि पैटर्न मेंबर्स के लिए है। बड़े ही नॉमिनल फीस पर हम इसका मेंबरशिप देते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है, तो इस नंबर पर आप हमें मैसेज करिए अपना नेम एंड मोबाइल नंबर। इस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने का पूरा डिटेल्स आपको आपके नंबर पर मिल जाएगा। देखिए नेट प्रॉफिट भी मैक्सिमम जो आज तक का नेट प्रॉफिट था वो एक सौ छिहत्तर करोड़ था, 176 करोड़, जो कि पिछले क्वार्टर में था। और वहां से देखिए 772 करोड़, जो कि करीब करीब साढ़े तीन सौ, सवा तीन सौ परसेंट, थ्री ट्वेंटी फाइव परसेंट के आसपास नेट प्रॉफिट में जंप है। इस रिजल्ट को देखने से ऐसा लगता है कि इस स्टॉक में एक बहुत बड़ी तेजी आने वाली है। और यहाँ पर मैं आपको इसका ग्राफ दिखाऊंगा। हमारे लिए बड़ी अच्छी बात है कि इस समय लगभग ग्यारह सौ अड़सठ का पीक बनाने के बाद आ, मार्केट की पिटाई में ये नीचे करीब करीब एक हज़ार आठ रुपये पे चल रहा है। मेरा पूरा विश्वास है कि आज ये एक बड़ा धमाका करके देगा। ये वीडियो मैं सात फरवरी के लिए सुबह साढ़े सात बजे शेड्यूल कर रहा हूँ और ये स्टॉक मुझे लगता है कि आज ही एक बड़ा धमाका कर सकता है। आज नहीं भी करे तो भी मुझे लगता है कि आने वाले कुछ दिनों में इसमें डेफिनेटली एक बहुत बड़ा राइज होने वाला है। देखिए यहाँ से मिनिमम टारगेट जो मैं देता हूँ वन मंथ टू थ्री मंथ के लिए, ये एक हज़ार आठ से बढ़कर ये लगभग बारह सौ तक जा सकता है। यहाँ पर जो गेन परसेंटेज बनता है तकरीबन ट्वेंटी परसेंट के आसपास का गेन मुझे आता हुआ दिखाई देता है। तो इस स्टॉक पर डेफिनेटली आप अपनी नज़र बनाए रखिए।
देखिए, हमारा एक प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप है जो कि पैटर्न मेंबर्स के लिए है। बड़े ही नॉमिनल फीस पर हम इसका मेंबरशिप देते हैं। व्हाट्सएप ग्रुप का नंबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश कर रहा है, तो इस नंबर पर आप हमें मैसेज करिए अपना नेम एंड मोबाइल नंबर। इस व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करने का पूरा डिटेल्स आपको आपके नंबर पर मिल जाएगा। बात करूंगा एक और धमाकेदार स्टॉक की जिसका नाम है CREDITACCESSGRAMIN। ये CREDITACCESSGRAMIN इस समय 656 के प्राइस पर है और अपने 52 वीक हाई 808 रुपये से करीब करीब इस समय 20% के आसपास डाउन है और इसका जो लो भी था वो 495 था और मार्केट कैप दस हज़ार दो सौ सोलह करोड़ का है। स्टॉक पी 33.7 है जबकि इंडस्ट्री पी 26.3 है, तो स्टॉक पी इंडस्ट्री पी के आसपास है। <clears throat> बुक वैल्यू देखिए दो सौ उनचालीस रुपये का है और प्राइस टू बुक वैल्यू 2.74 का है, फेस वैल्यू टेन रुपीज़ और free cash flow minus three seventy six crore का है, जबकि डेट इस पर आठ हज़ार दो सौ उनतीस करोड़ eight thousand two hundred twenty nine crore का है। CREDITACCESSGRAMIN जो है बेसिकली माइक्रो फाइनेंस में काम करने वाली कंपनी है। यहाँ पर देखेंगे it is engaged in providing micro finance services to women who are enrolled as members and organized as joint liability groups. इस समय जो रिजल्ट आया है बड़ा ही शानदार रिजल्ट आया है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर देखिए दिसंबर 2020 में 440 करोड़ का, जबकि दिसंबर 2021 में 576 करोड़ का सेल्स है। तो 440 से देखें 30% का जोरदार जंप सेल्स में दिखाई देता है और ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन माइनस 21% था, जो इस समय बढ़ के 31% हो गया है। पिछले पाँच छः क्वार्टर्स में one of the highest ever margin है और आ, ऐसा लगता है कि इसने अपने प्री कोविड लेवल के आसपास अपना ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन वापस से अचीव कर लिया है, क्योंकि दिसंबर 2019 में लगभग 33% का मार्जिन था। और यहाँ पर आप देखेंगे नेट प्रॉफिट जो है माइनस सेवेंटी टू करोड़ था, मतलब कि बहत्तर करोड़ का लॉस था, जो इस समय एक सौ उनतीस करोड़ का प्रॉफिट हो गया है। आज तक के 12 क्वार्टर्स में, पिछले 12 क्वार्टर्स में हाईएस्ट एवर नेट प्रॉफिट इसका आया है। इसी तरह ईपीएस है, ये भी 8.29 है, जो कि पिछले 12 क्वार्टर में हाईएस्ट एवर है। मैं आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर दिखाऊं, 510 करोड़ का सेल्स इस समय 576 करोड़ हो गया है और यहाँ पर करीब करीब 15% के आसपास का बढ़िया जंप है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन 20% से सीधा 31% हो गया है। अगेन यहाँ पर भी बहुत जबरदस्त इंप्रूवमेंट है, 50% ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन में जंप है, ऐसा देखने को कम मिलता है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर तो देखिए माइनस ट्वेंटी वन परसेंट से सीधा थर्टी वन परसेंट हो गया है, तो यहाँ पर तो कोई तुलना ही नहीं है। नेट प्रॉफिट देखिए बहत्तर करोड़ का था सितंबर 2021 में, जो कि एक सौ उनतीस करोड़ हो गया है। यहाँ करीब करीब 85% के आसपास का जंप नेट प्रॉफिट में है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर। और ईपीएस में देखिए 4.62 से बढ़कर 8.29 हो गया है, करीब करीब 90% के आसपास का जंप इसके ईपीएस में है क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस। तो दोनों ही पैरामीटर्स पर year on year as well as quarter on quarter basis पर इसमें एक जबरदस्त जंप दिखाई दे रहा है। और इस रिजल्ट के बूते इस स्टॉक में जो काफ़ी पहले से गिरावट चल रही है और करीब करीब 810 रुपये का पीक बनाकर जो 650 पर आपको मिल रहा है, तो एक महीने से तीन महीने का टारगेट अगर मैं आपको बताऊं तो यहाँ पर मुझे ये 650 से कहीं लगभग 750 के आसपास मुझे जाता हुआ दिखाई देता है और करीब करीब यहाँ पर 15% का जोरदार गेन आपको मिल सकता है। मैं आपको एक क्वेश्चन देना चाहूँगा कि माइक्रो फाइनेंस कंपनी है, अगर बीच में इकोनॉमी में कुछ फिर से लड़खड़ाहट शुरू हुई कोविड को लेकर तो हो सकता है कि ये बहुत अच्छा परफॉर्म ना करे, लेकिन अगर इसको एक बार आपने ख़रीदा है तो इसको आप डेफिनेटली रखिए, आपको एक बढ़िया गेन दे के जाएगा। देखिए टिकर टेप पर मैं फोरकास्ट आपको दिखा रहा हूँ, नाइन एनालिस्ट इसको कवर कर रहे हैं और हंड्रेड परसेंट का ये मानना है कि आप इसमें बाई करके चल सकते हैं। और फरवरी 2023 के लिए जो फोरकास्ट है, देखिए हायर साइड पे आठ सौ रुपया है जो कि बाईस परसेंट है। मीडियन भी देखें तो सात सौ बत्तीस रुपया है और लोअर साइड पे भी सात सौ आठ रुपया है। तो इसमें डाउन साइड की तो बात ही नहीं है। इसमें अगर लोअर भी देखें तो यहाँ से लगभग आठ परसेंट का गेन लेकर ही आप निकलेंगे, लेकिन ये एक साल का टारगेट है। मैंने वीडियो नंबर 342 में आप लोगों को रिकमेंड किया था तीन स्टॉक, तीनों के बारे में जो मैंने कमेंट्री दी थी जरा सुनिएगा। These three stocks are ready to storm the market, ये वीडियो नंबर 342 का थंबनेल मैं आपको दिखा रहा हूं। इसमें शिलचर टेक्नोलॉजी मैंने बताया था, 260 के प्राइस पर आपको रिकमेंड किया था और 315 रुपए का पीक इसने टच किया। 20% का जोरदार अपसाइड था सिलचर टेक्नोलॉजी में। 342 में ही ये तिरुमलई केमिकल की भी मैंने बात की थी, ये भी लगभग 260 261 रुपए पर था और इसने आज 275 का पीक टच किया, 275 का। यहाँ जोरदार 7 परसेंट की तेजी थी। देखिए वीडियो नंबर 338 में हिंदुस्तान मीडिया वेंचर्स एचएमवीएल की बात मैंने की थी दो दिन पहले, 73 के प्राइस पर आपको रिकमेंड किया था और 79.5 का पीक इसने आज टच किया। यहाँ पर जो आपको गेन मिला है माइंड ब्लोइंग 9 परसेंट का इन जस्ट वन डे। सिर्फ एक दिन दो दिनों में मेरे स्टॉक्स ने किस कदर धूम मचाया है। देखिए वीडियो नंबर 342 में ही मैंने राजकुमार फोर्ज की भी बात की थी। इसमें आपको विद इन टू डेज लगभग 15 परसेंट के आसपास का गेन मिल गया है। देखिए वीडियो नंबर 345 में मैंने एमएस फाइनेंस बताया था, यानी कि पिछले वीडियो में प्राइवेट व्हाट्सएप ग्रुप पर पहले ही इसको अपडेट कर दिया था, तो 20 परसेंट का गेन तो उसी दिन उन लोगों को मिल गया था, लेकिन उसके बाद नेक्स्ट डे मैंने आप लोगों को बताया तो इसमें भी आज 16 परसेंट की जोरदार तेजी थी। देखिए पहले दिन ये 471 से 565 चला गया था और दूसरे दिन 565 से 640 चला गया था और यहाँ पर फर्दर 16 परसेंट के आसपास की तेजी आज मैंने क्लोज पे देखी थी। तो सिर्फ एक दिन में मास फाइनेंस ने आपको 16 परसेंट का गेन दिया है। आप इन वीडियोस को जरूर चेक करिएगा जो मैं आपको बताता हूँ। देखिए वीडियो नंबर 340 में मैंने एच टी मीडिया की बात की थी। देखिए एच टी मीडिया बत्तीस रुपये पे आपको बताया था, इसमें जोरदार तेजी थी लगभग तेरह परसेंट की।
29 जनवरी को मैंने आप लोगों को बताया था और देखिए सिर्फ तीन चार दिनों में आपको तेरह परसेंट का गेन इसने दे दिया है। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको रेगुलर नोटिफिकेशंस मिलते रहें। मिलता हूं आप लोगों से इसी तरह के एक जबरदस्त वीडियो में कल फिर से। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, स्वस्थ रहिए और खुश रहिए। बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।